हेलो गुड मॉर्निंग आईज कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ अच्छे ही होंगे सुबह के बच्चों के थे साड़े छह बच्चे वगएरा ना लिये हैं तो मैं कर रही थी उनके लंच की तियारी तो आज मैंने बनाए थी दैवाली हरी मिर्च जो कि आपके पहरे वाले डाला करें इस वज़े से मैं अभी कोसिस करूंगी कि डेली व्लोग डालने की तो यहां पर मैंने बच्चों का लंच वगएरा बना दिया था बच्चे स्कूल जा चुके हैं दीदी भी स्कूल जा चुकी है हस्बैन ने पस वो को नहला दिया था तो भार का आउड़ोर अभी बाकी है अभी तो कम से कम आदा पॉन गंटा और लगेगा कीचन में यह आउड़ोर साफ कर लेती उसके बाद में इसको पोचा वगएरा बाद में लगाऊंगी हस्बैन अपनी डूटी पर निकल जाएंगे साड़े आठ बजे के करीबन लग बग अभी एक गंटा ब सब्सक्राइब कर दिया मैं अपने ब्रेकफास्ट के लिए सोयबिन उबाल के आई हूं फिर सोयबिन बनाऊंगी परठा और यहां पर मैं कपड़े प्रेस कर देंगे एक जोड़ी आज शटड़े है तो यूनिफोम नहीं चड़ेगी सीविल पैन के चाहिए मतलब जो भी ब्रेस चाहिए मतलब शटोर क्राब्सक्राइब कर दें निफ। करते हैं उन्हें सिलोट पड़ जाते हैं और सुबह फिर से मुझे करने पड़ती हैं तो कई बार मैं क्या करते हूं वीक में एक बारे पंदर दिन में एक बारी प्री अलमारी को साफ करती हूं जब सारे कपड़े हां आइरन के हो गए अब कुछ भी नहीं बचा है और तो बस प्रेस वगएरा कर लेते हैं उसके बाद आपसे मिलते हैं तो यहां पर कपड़े प्रेस कर लिए थे हस्बैन भी डूटी के लिए निकल गए हैं और मैं अपना ब्रेकफास्ट बनाऊंगी वह तो लस्टी का ग्लास भी कर गए हैं नहीं खाया उन्होंने मैंने आज इक बार सुखा कि आओ फिर लेकर आओ धूप में जाने का किसी का भी मन नहीं करता है तो मैं क्या करती हूं सारे कपड़े स्टैंड पर डाल देते हैं श्याम तक तो क्या दो पैर तक ही सारे सुख जाते हैं और दूल मिटी का भी कोई डर नहीं रहता क्योंकि अभी आंदी में दिक्कत आती है कपड़े वगरा सुखाने में अंदर है अराम से ऐसे ही होता है